हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नए वीडियो में। आज इस वीडियो में बात करेंगे ECS T10 Austria की जो T10 series चल रही है, इसके इक्यावनवें मैच और आज के दिन के पहले मैच के बारे में। यह मैच खेला जाएगा Sher-E Punjab Vienna versus Graz cricket academy के बीच मैच खेला जाएगा। मैच की टाइमिंग साढ़े बारह बजे स्टार्ट होगा इंडियन टाइमिंग के अनुसार। डेट पांच सितंबर 2024 आज ही की है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखें तो C one cricket ground lower Austria में मैच है, तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं होता है, सेम रहती है बैटर और बॉलर के लिए। एवरेज स्कोर देखें तो एवरेज स्कोर 150 से लेकर 160 का बन रहा है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो इस वेन्यू पर इस सीरीज के 50 मैच कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें से 26 मैच जीती है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम और 24 मैच जीती है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम। यानी बैटिंग फर्स्ट या सेकंड को आपको कोई खास एडवांटेज नहीं है, ठीक है। पहले बात करते हैं Sher-E Punjab Vienna की, तो आप वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको दोनों टीमों के बारे में डिटेल में जानकारी हो जावे, कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम वीक है, किसको सेलेक्ट करना है, किसको ड्रॉप करना है, किसको कैप्टन बनाना है, किसको वाइस कैप्टन बनाना है, उन सभी के बारे में अपन डिटेल में बात करेंगे। इसीलिए वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप करें। मैच की बात करें तो पहली टीम है Sher-E Punjab Vienna, जिसके इस टूर्नामेंट में सात मैच हुए हैं, चार मैच इनकी टीम जीती है और तीन मैच इनकी टीम हारी है, ठीक है। लास्ट मैच जो खेला गया बैटिंग ऑर्डर उसी के हिसाब से हमने सेट कर रखा है। तो पहला प्लेयर जो ओपनिंग कर रहा है वो है हरमीत सिंह, जिसने इस टूर्नामेंट के सात मैच में 178 रन बनाए, सात ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चार विकेट लिए। बैटिंग से अच्छा कंट्रीब्यूट करा, साथ ही आपको पार्ट टाइम के तौर पे थोड़ी बहुत गेंदबाजी दे रहा है, मिडल ओवर्स में गेंदबाजी करेगा, साथ ही ओपनिंग आ रहा है, इस वजह से आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इसके बाद है अरसलान आरिफ, जिसने इस टूर्नामेंट के चार मैच में तिरानवे रन बनाए, यह भी एक अच्छा प्लेयर है। और ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो पिचहत्तर मैच में 511 रन है, बारह की एवरेज से। इसके बाद है हसन सादिक, जिसने इस टूर्नामेंट के सात मैच में 336 रन बनाए, सैंतालीस की एवरेज से, तेरह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। यह आपको शानदार बैटिंग, साथ ही स्टार्टिंग ओवर्स में दो ओवर की गेंदबाजी दे रहा है और कैप्टन वाइस कैप्टनसी का बहुत बेहतरीन चॉइस है। उसके बाद है शफीकुल्ला, जिसने इस टूर्नामेंट के सात मैच में पिचहत्तर रन बनाए, बारह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए, डेथ ओवर्स में गेंदबाजी दे रहा है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, साथ ही बैटिंग भी कर रहा है। इसके बाद है हरमीत चीमा, जिसने पहला मैच खेला था लास्ट वाला, जिसमें छह रन ही बनाए खाली। उसके बाद है कुशवंत गोरिया, जिसने इस टूर्नामेंट के छह मैच में मात्र दो रन बनाए। इसके बाद है अकराम बिलाल, जिसने लास्ट वाला मैच खेला, बैटिंग बॉलिंग नहीं करी, इसलिए इसको ट्राई नहीं करना है। इसके बाद है रफीकुल्ला स्टैनेकजाई, जिसने एक मैच खेला लास्ट वाला, जिसमें एक ओवर की गेंदबाजी कराई, विकेटलेस गया। और ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो उन्नीस मैच में छियालीस रन दस विकेट है, ठीक है। इसके बाद है गुरसेवन सिंह, जिसने तीन मैच में छह ओवर की गेंदबाजी कराई, इस टूर्नामेंट में दो विकेट लिए, कंफर्म दो ओवर की गेंदबाजी दे रहा है, ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड नौ मैच में पंद्रह ओवर नौ विकेट। इसके बाद है असदुल्ला साफी, जिसने सात मैच में ग्यारह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चार विकेट लिए। उसके बाद है सुलेमान इब्राहिम, जिसने तीन मैच खेले और तीनों में ही बैटिंग बॉलिंग नहीं करी। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट है वो है असदुल्ला साफी, गुरसेवन सिंह, इसके अलावा आप ट्राई कर सकते हो सफ़ीउल्लाह को, हसन सादिक कंपलसरी है, अरसलान आरिफ अच्छा प्लेयर है और हरमीत सिंह, इनमें से आपको प्लेयर लेने हैं, ठीक है। अब बात करते हैं अपन बेंच की। तो बेंच पर से कोई सा भी प्लेयर खेलता है तो उसके स्टेट्स आप वीडियो को पोस्ट करके या फिर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अब बात करते हैं अपन दूसरी टीम ग्रीच क्रिकेट अकेडमी की, जिसके इस टूर्नामेंट में आठ मैच हुए हैं, पांच मैच इनकी टीम जीती है और तीन मैच इनकी टीम हारी है, ठीक है। लास्ट मैच जो खेला गया बैटिंग ऑर्डर उसी के हिसाब से हमने सेट कर रखा है। तो पहला प्लेयर है हामिद साफी, जिसने इस टूर्नामेंट के आठ मैच में एक सौ चौपन रन बनाए, दस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पांच विकेट लिए। बैटिंग के साथ साथ आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी दे रहा है, इंपॉर्टेंट है, ट्राई कर सकते हो। इसके बाद है अक्षय वॉक, जिसने इस टूर्नामेंट के छह मैच में एक सौ चौपन रन बनाए, दस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। बैटिंग के साथ साथ आपको डेथ ओवर्स में दो ओवर की गेंदबाजी दे रहा है। और कैप्टन वाइस कैप्टनसी का इससे बेहतरीन ऑप्शन अभी इस मैच में कोई भी नहीं है, अच्छा प्लेयर है, बिल्कुल आपको ट्राई करना है। नंबर तीन पर आ रहा है समरगुल मैसमलिन, जिसने इस टूर्नामेंट के छह मैच में चौपन रन बनाया। लास्ट मैच में इसने अच्छी खासी परफॉर्मेंस करी, बॉलिंग से भी साथ ही बैटिंग से भी। इस वजह से इस मैच में आपके लिए एक ग्रैंड लीग में टर्म का काम करेगा, ठीक है, इसलिए बिल्कुल पिक करना है। इस टूर्नामेंट के छह मैच में चौपन रन बनाते हुए चार ओवर की गेंदबाजी कराई, एक विकेट लिया। उसके बाद है मैरविड महमूद, जिसने इस टूर्नामेंट के छह मैच में अड़तीस रन बनाए, बारह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पांच विकेट लिए। स्टार्टिंग ओवर्स में गेंदबाजी दे रहा है, साथ ही नंबर पांच छह पर आपको बैटिंग, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो पांच मैच में तीस रन, सात ओवर की गेंदबाजी, चार विकेट। जो आरएफ लिखा है सभी प्लेयरों के आगे, उसका मतलब रिसेंट फॉर्म है और वो रिसेंट फॉर्म इसी टूर्नामेंट की है सभी प्लेयरों की, ठीक है। इसके बाद है पमार जारावर, जिसने पांच मैच में तिरसठ रन बनाए, ओवरऑल रिकॉर्ड देखे टी ट्वेंटी का है, दो मैच में अट्ठारह रन। उसके बाद है नजीबुल्ला सुल्तान जाई, जिसने इस टूर्नामेंट के सात मैच में एक सौ सत्रह रन बनाए, पांच ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चार विकेट लिए। बॉलिंग थोड़ी कम करवाएगा लेकिन बैटिंग आपको कंफर्म देगा, ठीक है, इसलिए ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड टी ट्वेंटी का है, दो मैच में पंद्रह रन, चार ओवर की गेंदबाजी, दो विकेट। उसके बाद है भरत गौड़ा, जिसने छह मैच में पचपन रन बनाए, ओवरऑल रिकॉर्ड देखे सत्रह मैच में दो सौ चौंतीस रन है, उन्नीस की एवरेज से, सोलह ओवर की गेंदबाजी, पांच विकेट लिए। इसके बाद है मंसूर साफी, आठ मैच में एक सौ पांच रन बनाए, ओवरऑल रिकॉर्ड नौ मैच में सत्ताईस रन। उसके बाद है योगेश बेलागे, जिसने आठ मैच में बयासी रन बनाए, ओवरऑल रिकॉर्ड देखे तो तीस मैच में चार सौ दो रन है, इक्कीस की एवरेज से। टॉप ऑर्डर में खेलता है तो इंपॉर्टेंट रहता है, वरना अपन इसको ट्राई नहीं करेंगे। इसके बाद है अब्दुल्ला कोतवाल, जिसने सात मैच में तैंतालीस रन बनाए, चौदह ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए छह विकेट लिए। यह आपको स्टार्टिंग ओवर्स में कंफर्म गेंदबाजी दे रहा है और एक अच्छा प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो। इसके बाद है तारिक अजीज, जिसने पांच मैच में आठ ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए विकेटलेस गया है। बॉलिंग आपको डेथ ओवर्स में कंफर्म दे रहा है। ग्रैंड लीग में आप कुछ लीग में इसको जरूर ट्राई कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो है अब्दुल्ला कोतवाल। इसके अलावा आप ट्राई कर सकते हो तारिक अजीज भी ठीक ठाक प्लेयर है।
मंसूर साफ़ी और भरत गौड़ा में से कोई एक प्लेयर। मंसूर साफ़ी लास्ट मैच में खूब लेट बैटिंग आया था, इसलिए ट्राई करना हो तो कर सकते हो, वरना छोड़ सकते हो। नजीबुल्ला सुल्तान जाई ठीक है। इसके अलावा मारविन महमूद अच्छा है, समर समरगुल अच्छा है, अक्षय वॉग अच्छा है और हमीद साफ़ी अच्छा है, ठीक है। यह टीम थोड़ी मजबूत है, इसलिए ज़्यादा प्लेयर आप इसी के लेने की कोशिश करना। अब बात करते हैं अपन बेंच की। तो बेंच पर से कोई सा भी प्लेयर खेलता है तो उसके स्टेट्स आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हो, सभी के स्टेट्स हमारे पास अवेलेबल है। अब दोनों ही टीमों के स्टेट्स के मुताबिक मैंने एक डेमो टीम बना रखी है। विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने लिया है अरसलान आरिफ और दूसरा विकेट कीपर लिया है मंसूर साफ़ी, ठीक है। फिलहाल मंसूर साफ़ी को ले रखा है, लेकिन अगर इसी बैटिंग ऑर्डर पर आएगा जिसमें लास्ट मैच में आया नंबर सात आठ पर, तो मैं इसको ड्रॉप कर दूंगा, ठीक है। बैटिंग सेक्शन से एक ही प्लेयर लिया हरमित चीमा, जो सबसे ऊपर बैटिंग आया था बैटिंग सेक्शन में, इसलिए मैंने इसको ट्राई कर रहा है। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो हामिद साफ़ी हो गया है, एच सादिक हो जाएगा, हरमीत सिंह हो जाएगा, अक्षय वॉग हो जाएगा, सफ़ीउल्लाह पासे हो जाएगा और समर गुल मैसमिलिन हो जाएगा, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन से अब्दुल्ला कोतवाल और नजीबुल्ला सुल्तान जाई को लिया है। फिलहाल मैंने captain Akshay Wagh, vice captain Harmeet Singh को बनाया। तो फिलहाल के लिए डेमो टीम आप सेव कर लो। डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे। दिन के पांच मैच होते हैं तो हम पांचों के वीडियो बनाते हैं ताकि किसी भी मैच में आपको टीम बनाने में दिक्कत ना आए। और इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जैसे batting order, playing eleven, toss update और जो हमारी फाइनल टीम होती है वो। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। धन्यवाद।